जय हिंद बच्चों, कैसे हैं आप लोग? बच्चों आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं gasey avastha का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक जिसको आदर्श गैस कहा जाता है। आज हम लोग आदर्श गैस व्यवहार के बारे में, आदर्श गैस के बारे में, आदर्श गैस से विचलन के बारे में, जितने भी जुड़े हुए आदर्श गैस से जुड़े हुए सवाल हैं, तथ्य हैं, वो सारी चीज़ क्लियर कर लेंगे। और यकीनन यकीन मानिए मेरा कि आज के बाद आप इस क्वेश्चन में मार नहीं खाएंगे। थोड़ा ध्यान से जुड़े रहिए मेरे साथ। तो पहले आदर्श गैस जानते हैं क्या होती है। वह गैस जो प्रत्येक ताप व दाब पर आदर्श गैस समीकरण का अनुपालन करती है और जिसका संपीड़ित गुणांक Z का मान एक रहता है, आदर्श गैस कहलाती है। बच्चों आप जानते हैं आदर्श गैस समीकरण होती है PV is equal to NRT, सब जानते हैं, है ना जी। तो अगर कोई भी गैस किसी भी ताप या किसी भी दाब पर, अब आपकी मर्जी है, आप ताप और दाब दोनों को उच्च कर दीजिए, दोनों को निम्न कर दीजिए, एक को निम्न कर दीजिए, दूसरे को उच्च कर दीजिए, तो किसी भी ताप व दाब पर अगर कोई भी गैस दो चीज़ों का पालन करती है, पहली चीज़ कि वो अगर आदर्श गैस समीकरण का पालन कर रही है और दूसरी उसकी संपीड़ितता गुणांक का मान अगर एक आता है, तो ऐसी गैस आदर्श गैस कहलाती है। अब यहाँ पे कुछ लोगों को हो रही होगी शंका कि सर संपीड़ितता गुणांक क्या होता है। बच्चों ये देखिए, यहाँ पे मान लीजिए ये यहाँ पे कोई गैस भरी हुई है और आप उसको दबा रहे हैं, क्लियर हो रहा है, गैस को दबा रहे हैं, तो समझिए गैस को दबाने का गुण, कंप्रेसिबिलिटी, गैस को कंप्रेस करने का, दबाने का, संकुचन, गैसों का संकुचन का गुण जो होता है वो संपीड़ितता कहलाता है, और जब उसको नापते हैं तो वो गुणांक कहलाता है। क्लियर हुआ? तो अगर किसी भी गैस का संपीड़ित गुणांक Z का मान एक आ रहा है तो वो आदर्श गैस होगी और वो प्रत्येक ताप दाब पर आदर्श गैस समीकरण का पालन भी करेगी। क्लियर है? चलिए फिर आगे जानते हैं आदर्श gaso ke gun. तो बंधु सुन adarsh gaso ke gun. पहला गुण है जी, स्थिर ताप पर आदर्श गैस के दाब और आयतन का गुणनफल सदैव स्थिर रहता है, नियत रहता है। बच्चों आपका ताप जो है वो बदलना नहीं चाहिए, क्लियर है। ताप जो है वो स्थिर कर देते हैं, नियत कर देते हैं, तो स्थिर ताप है आपका वो बदल नहीं रहा है। स्थिर का मतलब बदलना नहीं चाहिए, जिस जो भी आपने ताप लिया है वो समान रहना चाहिए, क्लियर है। तो, तो दाब और आयतन P into we का जो गुणनफल होगा वो हमेशा स्थिर आएगा, नियत आएगा। तो ये अगर कोई गैस का P इंटू we का मान नियत आता है, स्थिर आता है, बदलता नहीं है, तो ऐसी गैस कहलाएगी आपकी आदर्श गैस। ध्यान रखिएगा, पहला गुण है, पहली कंडीशन है, पहला नियम है किसी भी गैस के आदर्श होने के लिए। अब दूसरे को जानते हैं जी, आदर्श गैस के अणुओं के मध्य कोई आकर्षण बल नहीं होता है। अब ये बात ऐसे समझिए कि गैस का अणु कहीं भी आ रहे, कहीं भी जाए, इधर जाए या उधर जाए, है ना जी, कोई सा भी गाना गाए, इधर चला मैं उधर चला, इनके बीच में कोई भी आकर्षण बल नहीं होता है। क्लियर है? नगण्य होता है। हो सकता है कुछ किताबों में आपको जानने को मिले कि इनके बीच में लगने वाला आकर्षण बल नगण्य होता है। तो बच्चों नगण्य का मतलब होता है ना के बराबर। क्लियर हो रहा है? कोई बल इनके बीच में नहीं लगता है। अब वो आकर्षण बल समझते हैं ना, अब आकर्षण, हाँ जी हाँ जी, जो अणुओं को पास पास लाता है, ऐसा कोई बल उनके बीच कार्य नहीं करता है। ये बड़े काम का बिंदु है बंधु, ध्यान रखिएगा। तीसरा गुण है जी, यदि आदर्श गैस को स्थिर दाब पर ठंडा किया जाए तो माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस या फिर जीरो केल्विन पर इसका आयतन शून्य हो जाएगा। अब आप समझ रहे हैं, P तो आपने कैसा कर दिया है, है ना जी, P तो आपने कर दिया स्थिर, ये तो बदलेगा नहीं, ये नहीं बदलना है। तो आप, आप देखिए कि जो गैस का आयतन है वो आयतन V is equal to zero हो जाएगा। कब जीरो हो जाएगा? जब आप यहाँ पे टेम्परेचर करेंगे जीरो केल्विन। तो बच्चों ध्यान रखिएगा, अगर ताप आप टेम्परेचर जो है वो जीरो केल्विन लेते हैं किसी भी गैस का और उसका दाब स्थिर रखते हैं, इन दोनों कंडीशन पे उस गैस का आयतन शून्य हो जाता है। तो अगर गैस का आयतन शून्य हो रहा है जीरो केल्विन ताप और स्थिर दाब पर, तो समझ जाइएगा वो गैस आपकी आदर्श गैस कहलाएगी। क्लियर है जी? चौथे गुण को जानिए, यदि बाह्य कार्य किए बिना आदर्श गैस का प्रसार किया जाए तो कोई ऊष्मीय परिवर्तन नहीं होगा। अब देखिए, गैस आपने सिलेंडर में ली हुई है, उस पर कोई बाह्य कार्य नहीं हो रहा है और गैस को आप फैलने दे रहे हैं। समझिए, ये आपका सिलेंडर है, यहाँ पे गैस भरी है और इस पे कोई बाह्य कार्य नहीं हो रहा है। धीरे धीरे क्या हो रहा है, गैस जो है अपने आप ही फैल रही है। गैस फैल रही है बिना कार्य किए, तो वहां पे ऊष्मीय परिवर्तन नहीं होगा, तो डेल्टा टी का मान जीरो होगा। ये बात आप स्पष्ट कर लीजिए। तो अगर ये गुण भी कोई गैस दिखाती है तो वो गैस भी आदर्श कहलाएगी जी। अब लेते हैं जी पांचवा और अंतिम गुण।
आदर्श गैस के लिए संपीड्यता गुणांक Z इकाई होता है। Z is equal to P V by R T is equal to one. ध्यान रखिएगा, ये आपको ऊपर भी परिभाषा में भी बताया था। तो ये पांच गुण होते हैं, अगर ये पांचों गुण कोई गैस दिखा रही है तो वो गैस आदर्श कहलाएगी। अगर एक या दो गुण भी आपको मिल जाते हैं तो समझ जाइए आप आदर्श गैसों के नज़दीक पहुंच गए हैं। सर याद रखिएगा, आदर्श गैस होने के लिए पांचों पॉइंट हम पकड़ते हैं, क्योंकि अगर किसी के लिए Z is equal to one आ जाता है तो उसका मतलब है कि ऊपर के चारों बिंदु पूरे हो गए हैं, ऊपर के चारों गुण पूरे हो गए हैं, क्योंकि Z is equal to एक तभी आएगा जब वो बाकी के चारों गुणों को पूरा करेगी। तो ये पांच गुण हैं सर, ये मल्टीपल क्वेश्चन में भी पूछ लिए जाते हैं, ध्यान रखिएगा, ये शॉर्ट नोट में भी आ जाते हैं। आदर्श गैसों के गुणधर्म को स्पष्ट करें, क्या ये क्लियर है आपको? तो ये पांच गुण जो होते हैं, ये पांचों गुण आदर्श गैसों द्वारा प्रदर्शित किए जाते हैं, और अगर कोई और भी गैस है जो इनको प्रदर्शित कर रही है, इनको दिखा रही है, तो समझ जाओ वो आदर्श गैस होगी। क्लियर है जी? लेकिन वास्तव में ऐसा नहीं होता। क्यों? तो आइए जानते हैं नोट को। अब नोट को ध्यान रखिएगा, वास्तव में कोई भी गैस आदर्श गैस नहीं होती है, सभी गैसें वास्तविक गैसें होती हैं। तो सर इसका मतलब है हम दैनिक जीवन में कोई भी आदर्श गैस प्रयोग नहीं करते हैं? नहीं मेरे लाल, नहीं मेरे पीले, क्योंकि सारी गैसें जो होती हैं वो होती हैं वास्तविक गैसें। क्लियर है? कोई भी गैस वास्तविकता में अगर आप प्रैक्टिकल करने जाते हैं प्रयोगशाला में तो कोई भी गैस आदर्श नहीं है, सभी गैसें वास्तविक होती हैं। ऐसा क्यों? आओ जानते हैं ऐसा क्यों। वास्तविक गैसों का आदर्श गैस के व्यवहार से विचलन। अब हम जानते हैं क्यों कोई गैस वास्तविक गैस आदर्श गैस नहीं होती है, क्यों वो आदर्श नहीं बन पाती हैं, और जब वो नहीं बन पाती हैं आदर्श तो यही कहलाता है व्यवहार से विचलन। क्लियर है जी? चलिए शुरू करते हैं। आदर्श गैस होने के लिए संपीड्यता गुणांक Z is equal to one होना चाहिए, परंतु वास्तविक गैसों का मान इकाई से कम या अधिक होता है। वास्तविक गैसों के संपीड्यता गुणांक में अंतर उनके आदर्श गैस व्यवहार से विचलन कहलाता है। बच्चों विचलन का मतलब होता है कमी, कहना बच्चों कमी किससे आ रही है? आदर्श गैस व्यवहार से। आदर्श गैसों की तरह वो गुण प्रदर्शित नहीं कर पाती हैं वास्तविक गैसें, इसीलिए ये कहलाता है वास्तविक गैसों का adarsh gas vyavhar se vichlan। अब विचलन क्यों होता है? आपको पांचों पॉइंट तो याद ही होगा, आदर्श गैस की परिभाषा तो याद ही होगी, इसको ध्यान रखिए। मैंने कहा था कि सर कोई भी गैस आदर्श तब होगी जब उसका संपीड़ित गुणांक यानी कि सिकुड़ने का जो मान है, गुण है, वो इकाई हो, Z is equal to one हो, लेकिन वो जो वास्तविक गैसें होती हैं उनका मान कभी भी एक नहीं आता है। जब आप प्रयोगशाला में प्रैक्टिकल करते हैं तो प्रयोग करते समय उनका मान या तो एक से कम आता है या एक से ज्यादा आता है, और जब तक एक नहीं आएगा तब तक कोई भी वास्तविक गैस आदर्श गैस नहीं बन पाएगी, ऐसा आपको ऊपर स्पष्ट किया था। तो ये मूलभूत यानी कि इंपॉर्टेंट कंडीशन है कि जब तक किसी भी वास्तविक गैस का संपीड़ित गुणांक यानी जेड का मान इकाई बोले तो 1.0 नहीं आएगा तब तक वो गैस आदर्श गैस नहीं बनेगी। और जितना ये एक से, आपने कहा एक से कम है, तो एक से कम यानी कि 0.5 अगर आ जाता है किसी गैस का मान तो अंतर कितना हुआ 1 माइनस जीरो पॉइंट फाइव, तो अंतर हुआ 0.5। तो ये अंतर क्या है सर? adarsh gas vyavhar se vichlan। और अगर 1.5 हो जाता है तो एक से ज्यादा, तो ज्यादा का जो ये अंतर है 0.5, ये भी क्या है? adarsh gas vyavhar se vichlan। क्लियर हुआ? तो विचलन का मतलब होता है एक के मान से कम आना या एक मान से ज्यादा आना। जेड का जो मान एक आ रहा है ना, उससे कम या ज्यादा आना ही कहलाता है adarsh gas vyavhar se vichlan। क्लियर हुआ होगा। वास्तविक गैसों का adarsh gas vyavhar se vichlan ताप व दाब पर निर्भर करता है। अभी आपने नोट पढ़ा था, उसमें आपने जाना था, क्या जाना था कि भैया कोई भी गैस आदर्श गैस नहीं है, सारी गैसें गैसी होती हैं, वास्तविक गैसें होती हैं, बात तो सही है। अब सर सारी गैसें वास्तविक क्यों होती हैं? तो आप परिभाषा याद कीजिए, कहा था ना प्रत्येक ताप व दाब पर, तो सर यही है वो अंतर, ताप और दाब। प्रत्येक ताप और दाब पर जेड का मान एक नहीं हो पाता है, तो ताप और दाब जब बदलता है तो वास्तविक गैसें आदर्श गैस नहीं हो पाती हैं। कैसे, आइए जानते हैं। पहले जानते हैं दाब का प्रभाव। भाई दाब का असर कैसे पड़ता है वास्तविक गैसों पे, है ना जी, आइए जानते हैं। कम दाब पर वास्तविक गैसें आदर्श व्यवहार प्रदर्शित करती हैं। अति उच्च दाबों पर जेड का मान सभी वास्तविक गैसों के लिए अधिक होता है। ध्यान रखिएगा बच्चों, किसी भी वास्तविक गैस का आदर्श गैस की तरह व्यवहार करने का गुण निर्भर करता है कम दाब पर। अगर आप किसी भी वास्तविक गैस का दाब 10 वायुमंडलीय से कम रखते हैं तो वास्तविक गैसें भी आदर्श गैसों की तरह गुण प्रदर्शित करने लगती हैं। कैसे, आइए जानते हैं। तो यहाँ पे एक ग्राफ बनाया गया है, ग्राफ बनाया गया है वास्तविक गैसों पर दाब का असर, दाब का प्रभाव दिखाने के लिए। तो अभी मैंने आपको बताया था कि दाब अगर आप किसी भी वास्तविक गैस का कम से कम रखते हैं, कितना कम रखें सर? तो भाई 10 वायुमंडलीय दाब। देखिए यहाँ पे ये दाब दिखाया हुआ है 0, 200, 400, 600, 800, ये वायुमंडलीय दाब है आपका, है ना जी। और ऊपर की तरफ ये आपकी जेड की वैल्यू है, संपीड्यता गुणांक है ये। देखिए यहाँ पे 0.5 ऊपर की तरफ कितना हो गया 1.0, 1.5। अरे रुकिए रुकिए, और आप जानते हैं किसी भी गैस का, किसी भी गैस का आदर्श गैस होने के लिए जेड का मान 1.0 होना चाहिए, इकाई होना चाहिए। और यहाँ पे जो ग्राफ के अंदर आपको N two H two C O two दिखाई दे रही हैं, ये गैसें तो वास्तविक होती हैं, बिल्कुल होती हैं। तो फिर क्या दिखा रहे हो सर? सर वास्तविक गैसों पर दाब का असर दिखा रहे हैं आपको। अच्छा, दाब और जेड के बीच ग्राफ बनाया हुआ है। तो आइए, जो हमने पढ़ा था, हमने पढ़ा था कि भाई अगर किसी वास्तविक गैस को N two H two C O two, भाई कोई भी गैस ले आ, रंगा बिल्ला कोई भी गैस ले आ, वो आदर्श गैस की तरह व्यवहार करेगी, अर्थात उसका जेड का मान 1 हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे, यहाँ पे किसी भी गैस का मान, जेड का मान N two H two C O two का मान 1 नहीं है। क्लियर है? अब मैं अगर बात करूं यहाँ पर थोड़ा नज़दीक की तरफ चलते हैं, अगर मैं यहाँ की तरफ आता हूँ कम से कम दाब, तो अगर मैं यहाँ से ऊपर की ओर ये देखिए ऐसे एक लाइन खींचता हूँ तो बताइए दाब का मान क्या होगा यहाँ पे, यहाँ पे सर, यहाँ पे तो आप बोलेंगे सर दाब का मान काफ़ी कम है, बिल्कुल सही है। तो जब दाब का मान कम होगा तो देखिए यहाँ पे गैसों का जो मान है, गैस जो निकल रही है वो यहाँ से निकल रही है, वो सब का मान लगभग एक, इस लाइन, ये जो टूटी हुई लाइन आप देख रहे हैं इसके नज़दीक पहुँच गई है, चाहे एच टू हो, एन टू हो या सी ओ टू हो, ये सब की उत्पत्ति यहीं पे है और इनकी उत्पत्ति के समय दाब का मान कम है। तो यही पॉइंट पकड़ने का है कि अगर आप किसी भी वास्तविक gas N two H two C O two की तरह कोई भी गैस ले आते हैं तो उसका संपीड़ित गुणांक का मान जेड जो है वो एक के काफ़ी नज़दीक या एक भी हो सकता है। अगर आप दाब कम से कम रखते हैं, 10 वायुमंडलीय दाब से कम रखते हैं, तो कोई भी वास्तविक गैस आदर्श गैस की तरह व्यवहार करने लगती है। तो कम दाब पर वास्तविक गैसें का जो संपीड़ित गुणांक का मान है वो एक के नज़दीक हो जाता है। क्लियर है? तो कम दाब रखना है अगर आपको किसी वास्तविक गैस को आदर्श गैस बनाना है। समझ में आया जी? अब चलते हैं आगे की तरफ। अब जानते हैं ताप का प्रभाव। कम ताप पर वक्र में अधिक अवनमन होता है। समझाऊंगा, घबराइए नहीं, पहले सुन लीजिए, नोट कर लीजिए। कम ताप पर वक्र में अवनमन माने कमी होता है जी, कमी जो है वो अधिक होती है, परंतु ताप में वृद्धि करने पर अवनमन कम हो जाता, होता जाता है, कमी कम होती जाती है और एक विशेष ताप पर अवनमन यानी कि कमी समाप्त होती जाती है। अब इसको ग्राफ से क्लियर करता हूं। सर देखिए, इस बार हम लोग ग्राफ दूसरा ले आए हैं। यहाँ पे भी हमने एक अक्ष पे लिया है संपीड़ित गुणांक जेड, जो नीचे से ऊपर की ओर बढ़ रहा है। क्लियर है आपको? तो बच्चों एक तरफ हमने लिया है ताप, क्लियर है। अब आप एक चीज देखिए कि यहाँ पे ये गैसें वास्तविक गैसें हैं, ये जो यहाँ पे संपीड़ितता गुणांक का मान है वो 1.0 है, यहाँ पे लगभग 0.5 होगा, यहाँ पे 1.5 होगा। ठीक है जी, समझिए थोड़ा सा बंधु। आप यहाँ पे ये वाली गैस देखिए, इस गैस का जो ताप है वो 200 केल्विन है, यहाँ पे इस वास्तविक गैस का 500 है और इसका 1000 है। तो अगर मैं पूछूं बताओ कौन सी गैस का ज़्यादा है, तो आप कहेंगे सर इस वाली गैस का जो ताप है वो ज़्यादा है और इस वाली का कम है। बिल्कुल सही है। अब एक बात बताइए सर कि यहाँ पे ग्राफ में जो अवनमन है, एक के मुकाबले जो कमी है, अंतर है, आप देख रहे हैं, वो किस गैस में ज़्यादा है? जिस गैस का ताप कम है। लेकिन जैसे जैसे आप ताप बढ़ा रहे हैं, ग्राफ में जो वक्र की कमी है, देखिए कमी की बात समझ रहे हैं, कमी यहाँ से ये वाले इसके तुलना में आप कमी कर देख रहे हैं वक्र की, तो ये जो इस गैस का जिसका तापमान अधिक है, इसके वक्र में, इसके कर्व में कोई कमी नहीं है, बहुत कम कमी है जब ताप आपका ज़्यादा होता है। लेकिन अगर आप देखें इस वाली गैस के लिए इसका ताप टेम्परेचर, तापमान सबसे कम है, तो 200 केल्विन की अगर तुलना करें इस वाली लाइन से, टूटी हुई लाइन से, तो यहाँ पे वक्र जो है आपका उसमें कमी ज़्यादा है, वो ज़्यादा झुकाव ले रहा है नीचे की ओर। अब आपने ताप, इस गैस के लिए तापमान कितना कर दिया, 500, दुगने से ज़्यादा कर दिया है आपने। तो यहाँ पे हुआ क्या है जी, ये देखिए यहाँ पे इस लाइन की तुलना में ये ग्राफ ऊपर की तरफ आ गया है, तो यहाँ पे कमी क्या है, अवनमन क्या है, अवनमन कम है। क्यों कम है? क्योंकि तापमान 200 से 500 हो गया है, और जैसे ही आपने 1000 किया तो यहाँ पे झुकाव या कमी सबसे कम दिखाई दे रही है। तो एक निश्चित ताप पर प्रत्येक गैस, और वो तापमान कैसा होगा जी निश्चित, अगर तापमान बढ़ाते बढ़ाते यहाँ पहुंच जाते हैं तो देखिए हर एक गैस के लिए एक तापमान अलग अलग तापमान होगा, लेकिन वो तापमान अत्यधिक होगा, उच्च तापमान होगा, और उच्च तापमान पर जो वास्तविक गैसें हैं वो आदर्श गैस की तरह उनका भी संपीड़ित गुणांक एक होने लगता है, एक के नज़दीक पहुंच जाती हैं वो गैसें, तो वो गैसें भी आदर्श की तरह व्यवहार करने लगती हैं। तो सर समझ में नहीं आया, बड़ा कंफ्यूजन हो गया है। तो बच्चों ग्राफ तो आपने नोट कर ही लिए होंगे दोनों, है ना, नहीं किए तो वीडियो को पॉज करके नोट कर लीजिए। इन दोनों प्रभावों को अगर हम लोग निष्कर्ष की बात करें तो एक लाइन में निष्कर्ष बड़ा सटीक आता है जी। पहला निष्कर्ष निकल के आता है जी, वास्तविक गैसें उच्च ताप व कम दाब पर आदर्श गैस व्यवहार प्रदर्शित करती हैं। तो बच्चों ध्यान रखिएगा, अगर आपको किसी भी वास्तविक gas H two C O two N two, अरे भाई कोई भी गैस ले आओ, इना मीना डीका, अगर आपको उसमें आदर्श व्यवहार देखना है तो उसका जेड का मान एक करना होगा, और जेड का मान एक तभी होगा, इकाई तभी होगा जब उस वास्तविक गैस का तापमान अत्यधिक होगा और दाब काफी कम होगा, न्यूनतम होगा। क्लियर है आपको? तो न्यूनतम दाब व उच्चतम ताप पर वास्तविक गैसें भी आदर्श गैस बन सकती हैं। याद रखिएगा, बहुत क्वेश्चन आते हैं जी। अब कुछ लोग कहेंगे सर हम इसका उल्टा करते हैं, तो बच्चों कम ताप व उच्च दाब पर कोई भी गैस आदर्श गैस व्यवहार प्रदर्शित नहीं करेगी, इसको आप याद रख लीजिए, ये भी एग्जाम में मल्टीपल क्वेश्चन में मिलता है, याद रखिएगा। इसका उल्टा करना पड़ेगा, तापमान अत्यधिक करना होगा और दाब आपको न्यूनतम करना होगा। लेकिन अगर आपने तापमान कम कर दिया और दाब उच्चतम कर दिया तो कोई भी गैस आदर्श व्यवहार प्रदर्शित नहीं करेगी, आदर्श नहीं बनेगी। क्यों नहीं बनेगी सर? क्योंकि उच्च दाब पर आणविक दूरी घटने से प्रतिकर्षण बल बढ़ता है, जबकि आदर्श गैसों में अंतरा अणुक बल नगण्य होता है। सर होता क्या है कि जब आप ये देखिए यहाँ पे एक पिस्टन लीजिए, मान लीजिए यहाँ पे भरी हुई है आपकी गैस, ये लीजिए, और यहाँ पे आपने दाब क्या किया सर, दूसरा बना लेते हैं सर, यहाँ पे आपने दाब जो है वो बढ़ा दिया, समझ में आ रहा है जी आपको? दाब आपने ये P1 था, ये P2 कर दिया। अब आप देखिए P1 जो है वो तो कम है, P2 तो आपका ज़्यादा है। तो जब पिस्टन नीचे आएगा तो जो इसके अंदर गैस भरी है उसके अणु पास पास आ जाएंगे, और जब उसके गैस अणु पास पास आ जाएंगे तो उनके बीच की दूरी काफ़ी कम हो जाएगी, और जब उनके बीच की दूरी कम हो जाएगी तो उनके बीच में आकर्षण बल भी बढ़ेगा और प्रतिकर्षण बल भी बढ़ जाएगा।
और आप ऊपर पढ़ के आए हैं कि adarsh gas आदर्श इसलिए होती है क्योंकि उसके बीच में लगने वाले जो बल होते हैं वो नगण्य होते हैं, नहीं होते हैं। क्लियर है? और आपने क्या किया सर, उनके बीच में बल लगना, बल भी लग रहा है, आकर्षण और प्रतिकर्षण भी लग रहा है, जो कि संभव नहीं है। तो वास्तविक गैसों में ऐसा होता है, आदर्श गैसों में ऐसा नहीं होता। तो इसलिए ध्यान रखिएगा, दाब तो न्यूनतम ही होना चाहिए। दाब न्यूनतम होगा, गैस के अणु दूर दूर होंगे, दूर दूर होंगे तो उनके बीच में कोई भी बल कार्य नहीं करेगा, ना आकर्षण होगा ना आपका प्रतिकर्षण होगा। तो गैस कैसी बन गई? हम्म, आदर्श। क्लियर हुआ? तो कोई भी वास्तविक गैस adarsh gas बन सकती है अगर आप दो कंडीशन का ध्यान रखते हैं बंधु, तापमान कर दो उच्च और दाब कर दो कम। क्लियर है? तो बच्चों आज हमने जाना आदर्श गैसें क्या होती हैं। क्लियर है जी? आदर्श gaso ke gun के बारे में जाना और हमने जाना कि adarsh gas vyavhar se vichlan क्यों होता है, क्यों वास्तविक गैसें आदर्श गैसें नहीं बन पाती हैं, उनका कारण है ताप और दाब। और सर हमने ये भी जाना कि कैसे adarsh gas बन सकती है वास्तविक गैसें, अर्थात कैसे वास्तविक गैसों को adarsh gas बना सकते हैं। कारण वही है, दाब और ताप। उम्मीद है ये आपको स्पष्ट हुआ होगा।